हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फास्ट information में। नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी जो कि भारत सरकार का एक यूनिट है, के तरफ से जूनियर इंजीनियर के सिविल का सीट बहुत सारे वैकेंसी आ गया है। साथ ही दोस्तों जेई के लिए जो ऑनलाइन आवेदन होगा सिविल का वो कैसे करेंगे और इनका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, लास्ट डेट क्या है, एग्जामिनेशन फ़ी क्या है, चलिए सारी चीज़ इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूँ, national water development agency Bharat सरकार का जो यूनिट है NWDA, जो कि एडवर्टाइजमेंट नंबर सात दो हज़ार इक्कीस करके इस बार निकाला गया है, जिनमें बहुत सारे पोस्ट का इसमें बात किया गया है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ जेई का बात दिखा दूं, जेई का क्या रिक्वायरमेंट प्रोसेस है। जैसे कि जूनियर इंजीनियर सिर्फ सिविल ब्रांच के लिए निकाला गया है, जिनकी पेमेंट लेवल की बात करें तो पैंतीस हज़ार चार सौ बेसिक लेवल है, लेवल सिक्स से स्टार्ट होगा। टोटल सीट की बात करें तो टोटल सोलह सीट है। इनमें कैटेगरी वाइज हम आपको बता दूँ, जनरल के कैटेगरी से बात करो तो ग्यारह, ओबीसी से एक और एससी से तीन है। साथ ही ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का सिर्फ और सिर्फ एक सीट दिया गया है। तो आप टोटल सीट देख लिए। एज क्राइटेरिया की बात करें तो मिनिमम एज अट्ठारह और मैक्सिमम एज सत्ताईस साल होना चाहिए। इसी एज में अगर आप छूट की बात करें तो छूट भारत सरकार का जो नियमावली है S C S T category wise O B C जो भी छूट है वो छूट के आपको इसमें आपको फैसिलिटी मिलेगा। तो मिनिमम मानिए आपको अठारह और मैक्सिमम सत्ताईस एवरेजिंग लेकर चलिए, आप इस फॉर्म को फिर भर सकते हैं। आगे डिटेल्स में आपको दिखाते हैं इनकी क्वालिफिकेशन क्या है। तो क्वालिफिकेशन की बात करें जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए तो आप मिनिमम डिप्लोमा पास होना चाहिए, डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग में पास होना चाहिए कि देश के किसी भी यूनिवर्सिटी से, किसी भी कॉलेज से, प्राइवेट सरकारी कहीं से भी पास होना चाहिए। सिर्फ पॉलिटेक्निक कम से कम पास होना चाहिए। इसेंशियल की पास करें तो अगर आप डिग्री धारी हैं, अगर पा, आपके पास बीटेक किए हैं आप सिविल से, तो पर भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यानी कि पॉलिटेक्निक मिनिमम और मैक्सिमम आप बीटेक है तो फिर इस फॉर्म को भर सकते हैं। आगे और चीज़ हम आपको दिखा दूँ डिटेल्स में के इसके लिए जो फॉर्म भरने की जो डेट है वो डेट हम सबसे पहले जान लेते हैं। डेट की बात करें तो दस पाँच दो हज़ार इक्कीस यानी कि आज की डेट से ये फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ। और लास्ट डेट की बात करें तो पच्चीस छः दो हज़ार इक्कीस यानी कि पूरे पूरे एक महीना इस फॉर्म भरने का लास्ट डेट दिया हुआ है। तो आप बेफिक्र होकर के आराम से इस फॉर्म को भर सकते हैं। पच्चीस छः दो हज़ार इक्कीस से पहले इस फॉर्म को आराम से भर दे। बात करें एग्जामिनेशन का तो एग्जामिनेशन आप लोगों का जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। इस कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का आपको जो एग्जामिनेशन होगा उसका नोटिफिकेशन बाद में दिया जाएगा। जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तो हम आपको इसी चैनल के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एग्जामिनेशन फ़ी का, एप्लीकेशन फ़ी क्या लगेगा। तो एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो अगर जनरल कैटेगरी के हैं आप तो फिर आपको आठ सौ चालीस रुपया पे करना पड़ेगा। वहीं अगर आप ओबीसी कैटेगरी के हैं तो फिर आपको पाँच सौ रुपया पे करेगा, पे करना पड़ेगा। वहीं अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से हैं तो फिर आपको जो है वो पाँच सौ रुपया पे करना पड़ेगा। <coughs> तो यहाँ पर आपने देखा जनरल ओबीसी एससी ओबीसी तक के लिए 840 और एससी एसटी का है तो आप पाँच सौ रुपया फीस एक पे करना पड़ेगा। फ़ी आप लोग ऑनलाइन पे कर सकते हैं फॉर्म भरने के टाइम में ही। तो ये चीज़ आप लोग देख लिया। आगे चीज़ एक और बता दूं, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कैसे कैसे इसमें पास करना है। तो सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो अगर आप जूनियर इंजीनियर का आ, बात कर रहे हैं जेई का, तो फिर जेई के लिए आप लोग को सीबीटी एग्ज़ाम देना पड़ेगा। सीबीटी एग्ज़ाम आप लोग को सिलेबस बेस्ट रहेंगे। इसका और डिटेल्स में क्या सिलेबस रहेगा, कैसे तैयारी करना है, हम अगले वीडियो के माध्यम से बताएंगे। पहले सबसे पहले आप लोग फॉर्म अप्लाई कर लीजिए। फॉर्म अप्लाई करने में कोई और दिक्कत हो तो मुझे ज़रूर शेयर कीजिएगा, बताइएगा, हम आपको हेल्प ज़रूर करेंगे। साथ ही दोस्तों, अगर आप प्राइवेट जॉब पाना चाहते हैं तो नेशनल कैरियर सर्विस का नाम नहीं सुने हैं तो यहाँ पर जाकर रजिस्ट्रेशन करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में ये भारत सरकार के द्वारा एक वेबसाइट दिया गया। यहाँ पर आप सरकारी job, government job, private job, जो भी जॉब की बात है वो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करके फ्री में कर सकते हैं। इसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ पर जाइए, वहाँ पर अपना प्रोफाइल बना लीजिए। कोई प्रकार की डाउट हो तो फिर हमसे कमेंट करिएगा, हम आपको जवाब दे करके आपका हेल्प करेंगे। देखते रहिए फास्ट information, इसी टाइप का सारी जानकारी चैनल के माध्यम से सबसे पहले दिया जाता है। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। दोस्तों को भी बता दीजिएगा कि इस चैनल के माध्यम से सारा चीज़ यहीं पर मिलता है। Thank you for watching.